आज मैं आप सभी लोगों के लिए मूंग दाल की खिचड़ी की रेसिपी दिखाने जा रही हूँ, जिसे आप इस तरह से बना सकते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने एक छोटी कटोरी ली है मूंग की दाल, इसको धुल लूँगी। साथ में लिए हैं कुछ कटे हुए टमाटर, कद्दू, गाजर और एक हरी मिर्च। दाल को धुलने के बाद इसमें पानी डाल दिया है। अब डाला है आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, कटी हुई सब्जियाँ। अब डालूँगी दो से तीन चुटकी के लगभग हींग। पानी मैं इसमें थोड़ा सा और डालूँगी ताकि ये खिचड़ी थोड़ी पतली बने। साथ में डाला है आधा चम्मच नमक। नमक डालने के बाद इसमें डालूँगी एक चम्मच गेहूँ की दलिया। मैंने इसमें चावल की जगह गेहूँ की दलिया डाली है। आप इस तरह से इस खिचड़ी को बना सकते हैं। दो से चार बूंद डाला है रिफाइंड। और अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे बंद कर दूँगी। मीडियम फ्लेम पर तीन से चार सीटी आने तक इसे फ्लेम पर रख दूँगी। अब तीन से चार सीटी आने के बाद लगभग पाँच मिनट के बाद मैंने इसे खोला है और अब आप देख सकते हैं कि ये खिचड़ी कुछ इस तरह की लग रही है। तड़का मैं इसमें नहीं लगाऊँगी, इसलिए मैंने हींग को पहले ही डाल दिया है। और आप चाहें तो इसमें गाजर भी ना डालें। तो अब मैंने इसे निकाला है इस प्लेट में। साथ में लिया है कुछ कटे हुए टमाटर और प्याज। आप चाहें तो इसमें तड़का भी लगा सकते हैं। प्याज को कट करने के बाद इसे धुलकर पहले ही रख लिया था। अब टेस्ट के हिसाब से इसमें डाला है काला नमक, सफ़ेद नमक मिक्स किया हुआ। साथ में डाला है एक से डेढ़ चम्मच जामुन का सिरका और इसे इस तरह से मिक्स कर दिया है। इससे खिचड़ी खाने में टेस्ट अच्छा आएगा और जामुन का सिरका शुगर के लिए फ़ायदेमंद भी होता है।
आप चाहें तो इस तरह से इस खिचड़ी के साथ में इस प्याज को बनाकर खा सकते हैं। और अगर आप चाहें तो इसे फिर से हींग और जीरे से इसमें तड़का लगा सकते हैं। तो आप सभी लोगों के लिए moong dal ki patli khichdi बनकर तैयार है। इसके साथ में आप चाहें तो दही भी ले सकते हैं। आप भी एक बार इस रेसिपी को बनाकर ज़रूर ट्राई करें। अगर आप सभी लोगों को ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।